हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों Windows 11 के ऊपर YouTube पर बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है। मैंने भी काफ़ी वीडियोस बनाई है जिसके अंदर आपको अलग अलग मेथड्स बताए हैं। Supported पीसी में किस तरह से Windows 11 डाउनलोड करनी है, इंस्टॉल करनी है, Unsupported पीसी में किस तरह से आपको Windows 11 इंस्टॉल करनी है। लेकिन आज का जो मेथड आपको बताने वाला हूँ Bootable Pen Drive बनाने का Windows 11 वाली, तो बहुत ही अलग है, यूनिक है, क्योंकि इस मेथड से आप किसी भी सिस्टम के अंदर Windows 11 को बहुत ही आसानी से पेन ड्राइव के जरिए इंस्टॉल कर सकते हैं। अब चाहे वो आपका सिस्टम Supported हो Windows 11 के लिए या Unsupported हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसके लिए हमें ज़रूरत होगी Windows 11 की आईएसओ इमेज और माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल साइट से आप किस तरह से Windows 11 को डाउनलोड कर सकते हैं, चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी, उसे देख लीजिए और डाउनलोड कर लीजिए आईएसओ इमेज। और दूसरी चीज़ हमें ज़रूरत होगी Bootable Pen Drive रेडी करने के लिए रिफ्यूज़। देखिए, रिफ्यूज़ से हम काफ़ी अलग अलग मेथड में आपको पहले भी बता चुका हूँ Bootable Pen Drive तैयार करने का, लेकिन जो Windows 11 वाली जो रिफ्यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ ये काफ़ी अलग है, ठीक है। तो हमें करना क्या होगा, सबसे पहले लेटेस्ट रिफ्यूज़ को डाउनलोड करना होगा। तो इसके लिए आपको करना होगा गूगल ओपन, और यहाँ पर आप गूगल पे सर्च करेंगे R U F U S, okay. तो यहाँ पर आपको पहला ही लिंक मिलता है refuse dot I E website का, इस पर आपको आना होगा। अब वेबसाइट ओपन हो चुकी है, तो आपको करना क्या है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ इसका जो लेटेस्ट वर्जन है दोस्तों वही आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो अभी चल रहा है रिफ्यूज़ का 3.16, ओके। तो आप चाहें तो पोर्टेबल वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं और आप चाहे तो इंस्टॉलर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पोर्टेबल वर्जन डाउनलोड कर लेता हूँ, ओके। तो ये डाउनलोड, तो ये हमारा डाउनलोड कंप्लीट हो गया है। अब हमें करना है इसे ओपन। अब देखिए, इस वक्त आपको क्या करना है, अपने सिस्टम के अंदर कम से कम आठ जी बी या उससे ज़्यादा की पेन ड्राइव को इंसर्ट कर देना होगा, ओके। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने मेरी जो पेन ड्राइव है उसको ऑलरेडी इंसर्ट कर रखा है, ठीक है। मेक श्योर कि इस पेन ड्राइव के अंदर आपका कोई भी डेटा नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस प्रोसेस के अंदर ये पेन ड्राइव फॉर्मेट हो जाएगी। तो अब हमें करना क्या है, डाउनलोड्स में आते हैं हम और रिफ्यूज़ पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन करना है। अब ये पूछता है कि अपडेट्स के लिए, तो आप इसे यस कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर इसने ऑटोमेटिक पेन ड्राइव को सेलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ रहने देते हैं। अब जो बूट सिलेक्शन है ये भी डिस्क और आईएसओ इमेज रहने देना है हमें। अब इसके बाद ये जो सेलेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर जाना है और Windows 11 की आईएसओ को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट पे जाते हैं हम और ये रही आईएसओ इमेज और इसे हम ओपन कर लेते हैं। अब देखिए ये जो नीचे इमेज ऑप्शन आपको नजर आ रहा है, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं standard Windows 11 installation TPM 2.0 secure boot eight G B plus RAM. अब ये वाला जो मेथड है दोस्तों ये आपके उस सिस्टम के लिए है जो कि Windows 11 के लिए एलिजिबल है। अगर आपका एलिजिबल है तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, और अगर आपका सिस्टम पुराना है, not eligible बता रहा है Windows 11 के लिए, तो आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट में से आपको extend Windows 11 no TPM no secure boot eight G B RAM वाला ऑप्शन चूज करना है, ओके। तो ये हमने यहाँ पर चूज कर लिया है। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पार्टीशन स्कीम, अगर आपका सिस्टम पुराना है, Windows 7 अगर आप इस समय यूज़ कर रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, एमबीआर वाला ऑप्शन चूज़ करना होगा। और अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हैं या फिर लेटेस्ट है आपका Computer और Windows भी आपकी जीपीटी पार्टीशन स्टाइल के अंदर इंस्टॉल है तो आपको जीपीटी वाला ऑप्शन चूज़ करना होगा। तो ये आपको मैनुअली चेक करना है आपके सिस्टम के अंदर। और इसके बाद क्या करना है, मैं अभी फ़िलहाल इसे एमबीआर कर देता हूँ, ये जीपीटी कर देता हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछता है वॉल्यूम नेम, तो वॉल्यूम हम यहाँ पर दे देते हैं Windows 11। और इसके बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना, सिंपल स्टार्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। अभी आपसे एक वार्निंग आती है यहाँ पर, तो all data on the device label इतना इतना विल बी डिस्ट्रॉयड। ओके, तो सिंपल आपको ओके पे क्लिक कर देना है बस। और इसके बाद आपकी Bootable Pen Drive बन के रेडी हो गई है। और अब आप चाहें तो किसी भी सिस्टम के अंदर Windows 11 को पेन ड्राइव के जरिए फ्रेश इंस्टॉल कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Good bye.